Hello friends, GK Guruji Adda के यूट्यूब प्लेटफॉर्म पे मैं शैलेश आप सभी का हार्दिक स्वागत करता हूं। प्यारे साथियों, जैसे कि आप सभी को पता होगा, आपका bpsc का जो अगला एग्ज़ाम है वो मार्च में होगा, टायर थ्री। उसी को ध्यान में रखते हुए हम लोग अपना जो है सिक्स से एट का जो आपका sst का पेपर है उसको सॉल्व कर रहे हैं। उसमें हम लोग आज लास्ट ऑप्शन को सॉल्व करेंगे, political science को सॉल्व करेंगे। देखते हैं किस लेवल का क्वेश्चन आता है। चालीस क्वेश्चन सॉल्व करेंगे और जो भी भाई बंधु ये चालीस क्वेश्चन सॉल्व कर लेंगे, मान के चलिएगा कि आपकी तैयारी बहुत अच्छी चल रही है। भारत के संविधान में निम्नलिखित में से किस भाषा को राष्ट्रभाषा का दर्जा दिया गया है? हिंदी, संस्कृत, अंग्रेजी, उपर्युक्त में से एक से अधिक, उपर्युक्त में से कोई नहीं। अब आपको बता दें राष्ट्रभाषा हमारे यहाँ कोई नहीं है, तो इसका राइट जवाब तो ई होगा। लेकिन हिंदी हमारी राजभाषा है, अर्थात राजकाज की भाषा है, तो हिंदी को राजभाषा कहा गया है। ये नोट कर लीजिएगा, क्या कहा गया है? राजभाषा का दर्जा मिला हुआ है। चलिए, राष्ट्रभाषा बाबू कोई नहीं हमारे यहाँ। भारतीय कैबिनेट में पहली महिला थी, आपको जवाब देना है, वो थी राजकुमारी अमृत कौर। ये है आपकी जो भारतीय कैबिनेट थी स्वतंत्रता के बाद, उसमें जो है ये आपकी पहली महिला थी, याद रखिएगा। स्वतंत्र पार्टी के संस्थापक आपसे पूछा है कौन है, तो सी राजगोपालचारी जी हैं स्वतंत्र पार्टी के संस्थापक, याद रखिएगा इस क्वेश्चन का आंसर। चौथे पर चलते हैं, राष्ट्र निर्माण के लिए आधारभूत दृष्टिकोण में सम्मिलित नहीं है, तो नहीं है का जवाब आपको देना है। नीति निर्माण में क्षेत्रीय मुद्दों पर पर्याप्त ध्यान दिया जाना, अब ये है तो ये गलत होगा, हमसे नहीं पूछा है। विभिन्न संस्कृतियों की विशेषताओं को छोड़े बिना संयुक्त सामाजिक जीवन, ये भी है तो ये भी गलत हो जाएगा। क्षेत्रीय आकांक्षाओं की राजनीतिक अभिव्यक्ति को राष्ट्र विरोधी मानना, बिल्कुल यही आपका सी वाला राइट जवाब हो जाएगा प्यारे साथियों। चलिए अब हम लोग चलते हैं क्वेश्चन नंबर पाँच पर और देखते हैं क्या कह रहा है। संविधान सभा ने संविधान को अंगीकार किया, तो संविधान सभा ने संविधान को कब अंगीकार किया? बढ़िया क्वेश्चन है, आपको राइट जवाब देना है। वो दिन था भैया छब्बीस नवंबर उन्नीस सौ उनचास का, जब संविधान सभा ने हमारे संविधान को अंगीकार किया था। इनमें से कौन संविधान सभा में उपाध्यक्ष थे? अध्यक्ष नहीं पूछा है, उपाध्यक्ष पूछा है, तो एच सी मुखर्जी थे। ये महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, फिर से ये क्वेश्चन बन सकता है, आप लोग इसको याद रखिएगा। तो ये उपाध्यक्ष की चर्चा की है। राज्य के नीति निर्देशक तत्व लिए गए हैं आयरलैंड, बस ऐसे याद रखिएगा। नीति कहाँ से जुड़ी होती है? नीति जुड़ी होती है लैंड से, इसीलिए कहाँ से हो जाएगा? आयरलैंड हो जाएगा। चलिए, कह रहा है कि किसका संबंध राज्य चुनाव आयोग से है, कौन सा संबंध है? तो जो आपका तिहत्तरवां संविधान संशोधन याद हुआ, मतलब हुआ था, वही राज्य चुनाव आयोग से संबंधित है। याद रखिएगा, बढ़िया क्वेश्चन है, एग्जाम में छप सकता है। भारत में चुनाव के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सत्य है? तो सार्वभौमिक वयस्क मताधिकार है हमारे यहाँ, बहुदलीय व्यवस्था है, स्वतंत्र निर्वाचन आयोग है। तो डी आपका राइट जवाब हो जाएगा। उपर्युक्त में से एक से अधिक आपके राइट जवाब हो जाएंगे। क्वेश्चन नंबर दस पर चलते हैं और देखते हैं दस क्या कह रहा है। असत्य कथन की पहचान आपको करना है। कह रहा है असत्य कथन कौन सा है? लोकसभा का प्रथम आम चुनाव वर्ष उन्नीस सौ इक्यावन में आयोजित हुआ था, बिल्कुल सही है प्यारे भैया। स्वतंत्रता के बाद से ही भारत में चुनाव के लिए एक निर्वाचन क्षेत्र के सभी प्रत्याशियों के नाम वाले मतपत्रों का उपयोग हो रहा है, बिल्कुल सही है। उन्नीस सौ नब्बे के दशक के अंत से इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन के द्वारा मतपत्रों की व्यवस्था जो है, मतदान की व्यवस्था विस्थापन की शुरू की गई, ये भी सही है। तो कोई गलत नहीं भैया, तो कोई नहीं है, तो ई आपका राइट जवाब हो जाएगा। चलिए, गलत हमसे पूछा था तो हम गलत हमें बताना था। ग्यारह पर चलते हैं और क्वेश्चन नंबर ग्यारह क्या कह रहा है देखते हैं। निम्नलिखित में से किसका संबंध जो है वो परमादेश से है? न्यायालय यह देखता है कि कोई पदाधिकारी अपना विधिक कर्तव्य पूरा नहीं कर रहा है और किसी व्यक्ति के अधिकार का अतिक्रमण कर रहा है, तो यही है, पहला वाला ही राइट जवाब हो जाएगा। चलिए क्वेश्चन नंबर बारह पर चलते हैं और बारह का राइट जवाब देखते हैं क्या होगा प्यारे भैया। भारतीय संविधान का अनुच्छेद तीन सौ चौबीस ए मतलब वन किससे संबंधित है? आपको राइट जवाब देना है, तो निर्वाचन आयोग से संबंधित है, याद रखिएगा। तीन सौ चौबीस वन जो है ये किससे संबंधित है? ये निर्वाचन आयोग से संबंधित है। चलिए चलते हैं हम लोग अगले क्वेश्चन पर और देखते हैं अगले क्वेश्चन का राइट जवाब क्या होगा। संघ सूची के विषय में निम्नलिखित में से कौन सा कथन असत्य है? असत्य कथन आपको चुनना है। तो संघ सूची में प्रतिरक्षा, विदेशी मामले, बैंकिंग राष्ट्रीय महत्व के विषय हैं, बिल्कुल सही है। पूरे देश के लिए इन मामलों में एक तरह की नीतियों की आवश्यकता है, इसी कारण इन विषयों को संघ सूची में डाला गया है। ठीक है, संघ सूची में वर्णित विषयों के बारे में कानून बनाने का अधिकार केवल केंद्र सरकार को, बिल्कुल सही है। तो ई वाला आपका राइट जवाब हो जाएगा भैया, यहाँ ई वाला आपका राइट जवाब होगा, क्योंकि यहाँ क्या हो जाएगा, कोई गलत ऑप्शन नहीं है।
चलिए, कह रहा है कि किस राज्य ने भारत की पहली गैर कांग्रेसी राज्य सरकार को चुना था? तो चौदह का राइट जवाब क्या होगा? वो केरल था, याद रखिएगा। कौन था प्यारे मित्रों? केरल था। पंद्रह नंबर पर चलते हैं। आधारभूत संरचना सिद्धांत के विषय में कौन सा कथन सत्य है? पंद्रह का राइट जवाब देना है। तो एक भारतीय मतलब यह एक भारतीय न्यायिक सिद्धांत है, ठीक है। यह सिद्धांत केशवानंद भारती केस में भारत के सर्वोच्च न्यायालय के निर्णय पर आधारित है, ठीक है। यह सिद्धांत केवल संवैधानिक संशोधनों पर लागू, ठीक है। तो कह रहा है कौन सा कथन सत्य है, आपको जवाब देना है पंद्रह का। तो भैया यहाँ सब सही है, तो उपर्युक्त में से एक से अधिक आंसर जो है आपके सही हो जाएंगे। सोलह नंबर पर चलते हैं और देखते हैं क्या कह रहा है। सोलह नंबर का क्वेश्चन कह रहा है कि भारत के नियोजित विकास मॉडल के संबंध पर जो कथन है इन पर आपको विचार करना। यह मॉडल विकास के यूएसएसआर मॉडल से प्रेरित था? नहीं। प्रथम पंचवर्षीय योजना के प्रारूप दस्तावेज को उन्नीस सौ इक्यावन में जारी किया गया था? नहीं। पीसी महालनोबिस प्रथम पंचवर्षीय योजना के वास्तुकार थे, बिल्कुल सही है, आपका सी राइट जवाब हो जाएगा। चलिए सत्रह नंबर पर चलते हैं। संविधान के अनुसार संघीय विधायिका निकाय को कहा जाता है, किसको कहा जाता है प्यारे भैया? जवाब दीजिए, संसद को कहा जाता है, याद रखिएगा। कह रहा है कि निम्नलिखित में से संसद के अंतर्गत कौन आता है? राष्ट्रपति, राज्यसभा, लोकसभा। डी आपका राइट जवाब हो जाएगा, याद रखिएगा। उन्नीस क्या कह रहा है? उन्नीस सौ नब्बे के पश्चात भारतीय राजनीति युग के विषय में कौन सा कथन सही है? यह आर्थिक सुधारों पर आम सहमति का युग ठीक है। यह गठबंधन सरकारों का युग है भी ठीक है। संघ के बाहर स्वायत्तता के लिए प्रांतीय आकांक्षाओं में वृद्धि का युग ठीक है। तो डी आपका राइट जवाब हो जाएगा, एक से अधिक आंसर। भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद के अनुसार अन्य पिछड़े वर्ग के कल्याण को बढ़ावा देने के लिए सरकार के लिए अनिवार्य है? कौन सा अनुच्छेद बात करता है? तो अनुच्छेद तीन सौ चालीस बात करता है, याद रखिएगा। कह रहा है कि भारतीय संविधान के संशोधन में सम्मिलित होता है, संविधान के संशोधन में कौन सम्मिलित होता है? तो आपका भैया राष्ट्रपति भी होता है, संसद भी होती है, न्यायपालिका भी, तो डी आपका राइट जवाब हो जाएगा। बाईस पर चलते हैं। कह रहा है कि क्या एक ही व्यक्ति को एक से अधिक राज्यों का राज्यपाल नियुक्त किया जा सकता है? बिल्कुल किया जा सकता है भैया, किया जा सकता है, इसमें कोई दो राय नहीं है, बिल्कुल हाँ किया जा सकता है। चलिए तेईस पर चलते हैं और देखते हैं तेईस क्या कहता है हमसे। समवर्ती सूची का उल्लेख किसमें है? बढ़िया क्वेश्चन है, किसमें है? तो आपका सातवीं अनुसूची में है, याद रखिएगा प्यारे साथियों। चलिए, सार्वभौमिक वयस्क मताधिकार का अर्थ कि मत देने का अधिकार नियंत्रित नहीं होता है। तो चौबीस का राइट जवाब क्या होगा?
जाति या लिंग से, आस्था से, संपत्ति से। डी आपका राइट जवाब हो जाएगा। सभी के सभी ऑप्शन आपके सही हैं। 25, निम्नलिखित में से किसकी नियुक्ति भारत के राष्ट्रपति द्वारा की गई? भारत के मुख्य न्यायाधीश, उच्च न्यायालय के न्यायाधीश, राज्य निर्वाचन आयुक्त, किसकी किसकी नियुक्ति होगी भैया? तो यहाँ भी आपका सबकी नियुक्ति राष्ट्रपति से होती है, तो डी राइट जवाब हो जाएगा, याद रखिएगा। 26 पर चलते हैं। अनुच्छेद 280 किससे संबंधित है? जल्दी से जवाब देना है। किससे संबंधित है आपका अनुच्छेद 280? बिहार लोक सेवा आयोग से संबंधित है 280। तो 26 का राइट जवाब क्या हो जाएगा? Sorry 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 sorry, वित्त आयोग है, वित्त आयोग से संबंधित है। अनुच्छेद 280 किससे संबंधित है? मिस्टेक हो गई, उसके लिए बहुत बहुत सॉरी। तो आपका वित्त आयोग से संबंधित है, ठीक है ना। चलिए 27 पर चलते हैं। 27 का राइट जवाब ढूंढते हैं। मौलिक कर्तव्यों को किस समिति की सिफारिश पर संविधान में जोड़ा गया था? तो वो था स्वर्ण सिंह समिति, याद रखिएगा। मौलिक कर्तव्य हमारे स्वर्ण हैं, ऐसे याद रखिएगा। मौलिक कर्तव्य क्या है? हमारे देश के लिए स्वर्ण हैं। किस देश में फर्स्ट पास्ट द पोस्ट प्रणाली है? 28 का राइट जवाब देना है। Canada, Bharat, United Kingdom, D आपका राइट जवाब हो जाएगा, सब में है प्यारे साथियों। चलिए 29 नंबर पर चलते हैं। ताड़ी विरोधी आंदोलन की शुरुआत किस राज्य में हुई थी? तो 29 का राइट जवाब है आंध्र प्रदेश में हुई थी, याद रखिएगा। चलिए 30 पर चलते हैं। ऐसे विधेयक जिनमें स्पष्ट रूप से करारोपण या करों की संपत्ति से संबंधित प्रावधान होते हैं उन्हें किस श्रेणी में रखा जाएगा? तो उन्हें भैया धन विधेयक में रखा जाता है, याद रखिएगा। 31 कह रहा है कि किसका लोकतंत्र के विचार में विश्वास नहीं है, तो वो आपका कट्टरपंथी होता है जिनका लोकतंत्र में विश्वास नहीं होता है। 32 कह रहा है लोकतंत्र के अंतर विरोधियों को इंगित करने के लिए द एप्पल कार्ट नामक नाटक लिखा, तो 32 का राइट जवाब क्या हो जाएगा? जॉर्ज बर्नार्ड शॉ ने लिखा था। 33 पर चलते हैं। द बर्डन ऑफ डेमोक्रेसी नामक पुस्तक किसने लिखी है? जल्दी से बताइए। तो वो लिखने वाले आपके प्रताप भानु मेहता जी हैं, याद रखिएगा। भारत के संविधान, जो भारत का संविधान है उसको किसने बनाया है? तो आपको बताना है किसने बनाया है भैया। तो जल्दी से 34 का राइट जवाब दे दीजिए। वो बनाया है भारत की संविधान सभा ने बनाया है, याद रखिएगा। 35 पर चलते हैं। 35 कह रहा है कि किस देश ने एकदम आरंभ से ही अपनी लोकतांत्रिक व्यवस्था में सार्वभौमिक वयस्क मताधिकार लागू किया है? तो 35 का राइट जवाब होगा भारत भैया। कौन होगा? भारत, याद रखिएगा। 36 पर चलते हैं। किस देश में एक बहुमतवादी लोकतांत्रिक राज्य व्यवस्था जो है का होना माना जाता है? तो 36 का राइट जवाब क्या होगा? श्रीलंका। क्या होगा? श्रीलंका होगा, याद रखिएगा। 37 पर चलते हैं और 37 का राइट जवाब देखते हैं क्या होगा। कौन सा भारत में सरकार का सबसे निचला स्तर है? याद रखिए, बताइए।
राइट जवाब क्या होगा सैंतीस का? तो सैंतीस का राइट जवाब होगा भैया आपका पंचायत, बी याद रखिएगा। अड़तीस पर चलते हैं। एक लोकतांत्रिक व्यवस्था में सत्ता संघर्ष का सबसे सुंदर प्रकार निम्नलिखित में से कौन सा है? तो अड़तीस का राइट जवाब होगा भैया चुनाव, याद रखिएगा। अड़तीस का राइट जवाब क्या हो जाएगा? ए। चलिए उनतालीस पर चलते हैं। इनमें से किसे भारत में लोकतंत्र का गहरा जो है करने का श्रेय दिया जाता है? तो उनतालीस का राइट जवाब होगा जवाहरलाल नेहरू को। चलिए लास्ट क्वेश्चन पर चलते हैं इस सीरीज के। इनमें से किस सिद्धांत ने लोकतंत्र शब्द को बहुतंत्र शब्द से स्थानापन्न करना चाहा है? तो 40 का राइट जवाब क्या होगा? रॉबर्ट डाहल ने। हमने पॉलिटी के भी 40 क्वेश्चन किए हैं प्यारे साथियों। तो ये वीडियो आपको कैसी लगी है कमेंट करके बताइए। चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करिए, वीडियो को लाइक और दोस्तों तक जरूर पहुंचाइए प्यारे साथियों। जी हाँ, हम आपको बहुत सारे ऐसी सीरीज करवाते रहेंगे आपके एग्ज़ाम तक, ताकि आपको बहुत अच्छी तरीके से आपको मजबूती मिले। साथ ही साथ हम आपका वन लाइनर भी चला रहे हैं। अगर आपको किसी भी प्रकार की समस्या है तो आप लोग वन लाइनर फॉर्म से भी जुड़ सकते हैं और जो है अपनी तैयारी को बहुत मजबूत कर सकते हैं। तो प्यारे साथियों, इसी के साथ जो है हम लोग आज की क्लास को यहीं पर एंड करते हैं। किसी भी प्रकार की कोई भी क्वेरी हो, कोई समस्या हो, अगर आपको जानना या पूछना चाहते हैं तो बिल्कुल आप बेहिचक जो है कमेंट करके आप पूछ सकते हैं। और इसका पीडीएफ पाने के लिए आपको टेलीग्राम पर जा कर के GK GURUJI ADDA लिखना होगा, वहीं पर आपको इसका पीडीएफ मिल जाएगा प्यारे साथियों। तो आज की क्लास को यहीं पर रोकते हैं। आप सभी का चैनल पर जुड़ने के लिए प्यारे साथियों बहुत बहुत धन्यवाद।